Hello everybody, welcome to Divinely Guided 7777। कैसे हैं आप सब लोग? मैं आ गई हूँ एक और फ्रेश रीडिंग के साथ और आज की रीडिंग थोड़ी सी डिटेल रीडिंग हो सकती है, हो सकती है कि डिटेल रीडिंग हो, बिकॉज थंबनेल में आपने टाइटल पढ़ लिया होगा। मैं रीडिंग कर रही हूँ whatisinyourdestiny, आपकी मंजिलों में क्या लिखा हुआ है, आपकी मंजिल क्या है, ठीक है, आपकी मंजिल में क्या है और आपकी मंजिल क्या है। तो ये इम्पॉर्टेंट हो है, जानना बहुत ज़रूरी होता है। बहुत सारे लोग जानना चाह रहे होते हैं बिकॉज वो बहुत ओवरवेल्म्ड हुए हुए होते हैं अपनी रेगुलर लाइफ के रूटीन से। उनकी लाइफ में क्या चल रहा है, वो किस मकसद पे क्या करना चाहते हैं, बहुत कंफ्यूज्ड होते हैं, तो उनको समझ नहीं आ रहा होता। तो ये मैं तमाम उन लोगों के लिए जो कि जानना चाहते हैं, अपनी लाइफ को इवॉल्व करना चाहते हैं, अपने आप को इवॉल्व करना चाहते हैं, क्रिएटिव बनना चाहते हैं, कुछ हासिल करना चाहते हैं ज़िंदगी में, ये रीडिंग उन लोगों के लिए होगी, वैसे भी सबके लिए होगी। टाइमलेस है, जनरल है और कलेक्टिव है, तो जब कभी भी आपकी नज़र से गुजरेगी आपका उस वक्त का मैसेज होगा। मैसेज वही लीजिएगा जो लगे आपको अपनी सिचुएशन से मैच करता हुआ। टैरो में ये मैसेजेस आए हैं, सब अपने ऊपर इम्पोज मत कीजिएगा, ठीक है। और अगर कोई कंफ्यूजन हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है, आप कंट्री कोड 92 ऐड करके मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और कॉल्स अवॉइड कीजिए और टेक्स्ट मैसेज कर दें या वॉइस नोट ड्रॉप कर दें व्हाट्सएप पे, ठीक है। चलिए जी, चेक करते हैं कि आपकी डेस्टिनी में क्या है। Whatisinyourdestiny, whatisinyourdestiny, आपकी डेस्टिनी, आपकी मंजिल में क्या है। Whatisinyourdestiny, alright, whatisinyourdestiny. What is in your destiny? Okay, bottom of the deck, यहाँ पर द टेम्पल पाथ है। आई डोंट नो, जब मैं, अ, इस रीडिंग को स्टार्ट करने वाली थी तो मुझे बहुत लग रहा था कि कोई, अ, मुआज़ाती जगहों का, ज़ियारात का, मकामात की ऐसी चीज़ एकदम से जहन में मेरे आई, and it is written the temple path, right. तो आपने एक बात तो आप अपनी जहन में रखें कि आप रिलीजियसली बहुत स्पिरिचुअल हो सकते हैं अगर आप चाहें तो। एक चीज़ आपके, आपकी डेस्टिनी में ज़रूर है that you need to think about the, uh, temple. आपका जो, आप जिस भी रिलीजन को बिलोंग करते हैं और जिससे भी आपका प्योर कनेक्शन है, आप जिस पे बिलीव करते हैं, जो आपकी, uh, रिचुअल्स हैं, जो आपकी सोल जहाँ से कनेक्ट करती है, उस पे आपको सोचने की बहुत ज़्यादा लॉस। ऑलराइट, मेरे ख्याल में बहुत सारे लोग आज की रीडिंग देखने के बाद उन नुकसानात के बारे में ज़रूर सोचेंगे जिन्होंने, जिन नुकसानात ने उनको कुछ भी सर्व नहीं किया। ये आपकी ओवरऑल एनर्जी आ रही है, ओवरऑल एनर्जी कि आपकी डेस्टिनी में क्या है। What is in yourdestiny? All tied up. 23. What is in yourdestiny? Status quo. Hmm. अपनी लाइफ अपनी मर्जी से नहीं जीते हैं आप। आपने अपने ऊपर एक लेबल लगा लिया है कि मुझे अपने लिए कम और दूसरों के लिए ज़्यादा करना है, जिसकी वजह से बहुत सारे लोग जो आपकी ज़िंदगी का पार्ट बनना चाहते हैं वो आपको छोड़ के इसलिए चले जाते हैं कि इनके पास हमारे लिए या अपने ख़ुद के लिए इसके पास वक्त नहीं है, इसके पास सबके लिए वक्त है और मैं इसकी लाइफ में इम्पॉर्टेंट नहीं हूँ, ये इसकी लाइफ में इम्पॉर्टेंट नहीं है, वो इसकी लाइफ में इम्पॉर्टेंट नहीं है। और आप कभी-कभी सोचते हैं कि मैंने अपना हर रोल हर किसी की ज़िंदगी में प्ले किया, लेकिन वो मुझको एक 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 करके सब छोड़ के चले गए, जिसमें आप बाज़ दफ़ा आपको ऐसा भी लगता है कि आप अपनी इस आदत को बदलें, आप भी अपनी मर्ज़ी से सब कुछ करें। लेकिन ऐसा होता होगा आपके साथ कि जब आप अपनी मर्ज़ी से कुछ करने लगते होंगे तो आपको अपनी सराउंडिंग में कोई भी नहीं नज़र आता होगा कि मेरा इस वक्त जो चीज़ करने का दिल चाह रहा है वो मैं किसके साथ मिल कर करूं। और उस पॉइंट ऑफ व्यू से, उस नज़रिए से जब आप देखते होंगे तो आपको लगता होगा कि ये तो अजीब ही मामला है। विद द स्टेटस क्यू आपको अपनी डायरेक्शन का, अपने गोल्स का, अपनी अचीवमेंट्स का, अपनी मंजिल का आपको ख़ुद ज़्यादा पता है, लेकिन आप कुछ क्रिएटिविटी के डोर्स जो हैं वो अनलॉक नहीं करते। आप इस वक्त, मुझे लग रहा है कि इस वक्त आप उम्र के ऐसे हिस्से में हैं जिसमें चाहे तो आप अपने लेट ट्वेंटीज़ में ही क्यों ना हो, लेकिन ज़िंदगी आप, ज़िंदगी आपको अच्छा खासा तजुर्बा दे चुकी है, लेकिन आप उस तजुर्बे की बुनियाद पर उन विंडोज़ को ओपन नहीं कर रहे जो आपको एक बिल्कुल ही अलग दुनिया में ले जाए। आप उन अपॉर्चुनिटीज़ को दूसरों के सामने ट्रे में रख के पेश कर देते हैं कि यार मुझे ये चीज़, चीज़ का पता चला है, ज़रा तुम ट्राई करके देखो, और वो पर्सन सक्सेसफुल हो जाता है। अब आपको इसके अगेंस्ट में रिवॉर्ड मिलता है किसी और फॉर्म में, जिसी की वजह से टेम्पल पाथ वाला बात आए कि आपको लग रहा है चलो ठीक है नेकी करी यार, मेरी नेकी काम आई, कहीं और मिलेगी। ये ठीक है बात, लेकिन किसी हद तक कुछ मामलात आपको अपने लिए इसी दुनिया में करने पड़ते हैं।
कुछ चीज़ें खुदा ताला ने, अल्लाह का, अल्लाह ने मैकेनिज़्म ऐसा बनाया हुआ है कि आपको कुछ मामलात इस दुनिया में ही पूरे करने हैं, उनके लिए आपको आखिरत का या मरने का इंतज़ार नहीं करना। उसका प्लस पॉइंट या बोनस आपको मरने के बाद मिलेगा, वो बात अलग है, लेकिन जो हैंडलिंग और जो डीलिंग आपको दुनिया में रहते हुए लोगों के साथ करनी है वो आपको यहीं पे करनी पड़ेगी। तो जो अपॉर्चुनिटीज़ अल्लाह ताला आपको भेज रहा है, आप अपने लिए उसके लिए लाइन और उसके लिए रास्ता क्रिएट करें। आप इस कंफर्ट जोन से निकलकर उस तरफ जाएं। आपकी डेस्टिनी में चैलेंज है, आपको चैलेंज को एक्सेप्ट करना है। आपको अपॉर्चुनिटी नज़र आती है, आपको रास्ता नज़र आता है, आपको रोशनी नज़र आती है, आपको सक्सेस नज़र आ रही होती है, आप उसको अपने बजाय किसी और को प्रेजेंट कर देते हैं। एंड then you feel मुझे तो इसने याद ही नहीं रखा, यार मैंने इसको ये अपॉर्चुनिटी दी थी। तो अगला भी बोलता होगा भाई तो तुम्हारे पास भी तो ये अपॉर्चुनिटी आई थी, तुमने क्यों नहीं इस पे कुछ किया। तो ये वाली चीज़ आपकी डेस्टिनी में है कि आप अपने लिए जीना और अपने लिए करना शुरू करें, ठीक है। ये मैं कतई नहीं कह रही कि दूसरों के साथ सिला रहमी छोड़ दीजिए, ये मैं कतई नहीं कह रही कि दूसरों के साथ बुरा सलूक करना छोड़ दी छोड़ दीजिए, वो बुरा सलूक जो है वो छोड़ दें। आप उनको उनके हिसाब से डील करें और उन मामलात को फ़िल्टर कर दें जो आपको बुरा बनाते हैं। इसीलिए आपको टेम्पल पाथ का रास्ता मिलेगा, सही है। Let's see watisinyourdestiny. ये मैंने आपको ऑरेकल से लिखकर बताया, तो ऑरेकल से अगर मैं देखूं तो आपकी डेस्टिनी में क्लियर है कि आप चैलेंज को एक्सेप्ट करें, कंफर्ट जोन से निकलें। और फिलहाल अभी तक जो डिटेल, अभी तक जो रीडिंग है उसमें ये डिटेल्स आई हैं कि आपको अपॉर्चुनिटी को एक्सेप्ट करना है। आप अपने आप को पाबंद समझेंगे कि नहीं यार मेरे बस में नहीं है, ये मैं, मैं, मैं नहीं कर सकता या मैं नहीं कर सकती, और ये आप एक्चुअली करते हैं, ठीक है। Let's see watisinyourdestiny. High priestess, आज हाई प्रीस्टेस बहुत छाई हुई है। Number 2, the world, okay, Hierophant, 3 straight away major arcanas. देखें वही वाली बात मैंने कहा कि आप अपनी एबिलिटीज़ पर डाउट करते हैं, ठीक है। एक तो दरअसल जो लोग टैरो रीडिंग्स देखते हैं या जो टैरो रीडर्स होते हैं वो एनर्जीज़ का बिलीव उनका बहुत स्ट्रांग होता है, स्पिरिचुअलिटी का बिलीव उनका बहुत स्ट्रांग होता है। क्यों? क्योंकि वो ज़िंदगी के तल्ख तजुर्बात को बहुत क्लोजली एक्सपीरियंस कर चुके होते हैं, सेंस कर चुके होते हैं और उनको उसका मीन पता होता है। अब जैसे आप लोग व्यूअर्स हैं और मैं टैरो रीडर हूँ, और जो टैरो रीडिंग करते हैं और जो टैरो रीडिंग्स देखते हैं, it is a game of energies, it is a game of lessons, it is a game of experiences. यहाँ मुझे ऐसा लग रहा है कि जो आपकी डेस्टिनी में लिखा हुआ है आप वो उसको रिपेल कर रहे हैं। आप किसी हद तक अपने पास्ट में रह रहे हैं और आप मजबूर भी नज़र आ रहे हैं मुझे कि आप अपने कुछ पास्ट के लोगों को अपने प्रेजेंट से निकाल नहीं सकते बिकॉज़ या तो वो आप उनके साथ जुड़े हुए हैं या आपके साथ उनका रिश्ता ऐसा है कि आप उनको अपनी ज़िंदगी से बेदखल नहीं कर सकते। लेकिन आपकी डेस्टिनी में इंट्यूशंस, मिस्ट्री, अपने आप को मज़ीद जानना, स्पिरिचुअल इंसाइट्स, यानी ये चीज़ें क्यों होती हैं, रूहानियत क्या होती है, क्यों ऐसे इल्हाम और आगही होती है, इन सब चीज़ों का सफ़र है आपकी डेस्टिनी में। आप अपने आप को किसी और के हाथों से बैलेंस नहीं कर सकते। आप अगर किसी रिश्ते की बुनियाद पर आप अपने स्पाउस से, अपने लवर से, अपनी फैमिली से, अपने पेरेंट्स से अगर आप कहें कि मुझको आप इमोशनली स्टेबल करें तो they will not do it. आप सिर्फ खुद अपने आप को इमोशनली स्टेबल कर सकते हैं और अपने साथ हुए हुए तमाम तजुर्बात की बुनियाद पर ही जो नॉलेज और जो अक्लमंदी, जो दानिशमंदी आपको मिली है, अभी उसमें से कुछ चीज़ें अभी भी आपके ऊपर बाकी हैं रिवील होना। वो तभी होंगी जब आप अपने आप को एक जगह से लेवल अप करेंगे। आपको अपने वजूद को जानने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। किसी को चैलेंज उसकी ट्रे में पेश करने से बेहतर है आप वो चैलेंज सबसे पहले ख़ुद, क्योंकि वो किसी और के लिए अपॉर्चुनिटी बाद में है, आपके लिए वो अपॉर्चुनिटी पहले है। आपकी डेस्टिनी में सक्सेस लिखी हुई है, अचीवमेंट लिखी हुई है, आपको पजीराई मिलेगी, आप सफ़र करेंगे, आप बहुत सारे मामलात को उसके एंड तक पहुंचा सकते हैं। बट ये तभी होगा जब आप अपने अंदर अपने आप को कंप्लीट फील करेंगे कि मैं इस काबिल हूँ, मैं इस चीज़ को डिज़र्व करता हूँ और मेरे लिए ये चीज़ होनी चाहिए, ये किसी और के लिए होनी नहीं चाहिए। ये ज़रूर है कि आप कुछ ऐसी बाधाओं में और कुछ ऐसी कश्मकश में हैं, कुछ ऐसी पाबंदियों में हैं कि आप अपने आप को रिस्ट्रिक्टेड फील करते हैं। आप कुछ लाउड अभी कभी कुछ करना चाहते हैं तो आपको लगता है मेरी वैल्यूज़ मुझे इस बात की इजाज़त नहीं देती। फॉर एग्ज़ाम्पल, लोगों को हज़म नहीं होगा कि अगर आपने अपना सामान बांधा और आप ट्रैवल करने के लिए निकल गए, लोग बोलेंगे नहीं यही इसका किसी से चक्कर चल रहा है, इसका वहाँ पर इसको जो रिसीव कर रहा है वहाँ पर कोई होगा, इसका तो अफेयर है, इसका तो लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप है और कहीं ना कहीं चक्करबाजी चल रही। ये मैं आपको एक सिंपल मिसाल दे रही हूँ। इन पाबंदियों पर और लोग क्या कहेंगे की वजह से आप अपने आप को थोड़ा सा होल्ड बैक करते हैं। आपको लगता है कि जिस माशरे में आप सर्वाइव भी करते हैं वहाँ पर ये इतनी लाउड चीज़ें जो हैं वो चलती भी नहीं हैं। दूसरा ये कि कुछ आपकी डेस्टिनी में आमना सामना लिखा हुआ है कि आओ ज़रा मुकालमा करो, डायलॉग करो मेरे साथ, कन्फ्रंट करो, लेकिन लोग डरते भी हैं। आप बहुत ज़्यादातर डीलिंग आपकी मैरिड लोगों से होती है। आ, आपके जो दोस्त होंगे वो भी मैरिड हैं ज़्यादातर, यानी आपका और उनका स्टेटस बहुत डिफरेंट है कंपैरेटिवली। अगर आप भी एक मैरिड पर्सन हैं तो एक मैरिड पर्सन होते हुए आप दूसरों को तो बेटर गाइड कर सकते हैं कि अपनी शादियों में क्या फ्लॉज हैं जिनको ठीक करो, लेकिन आपकी अपनी खुद की मैरिड लाइफ थोड़ी सी ट्रबलिंग है। यही चीज़ आपके कपल और रिलेशनशिप में भी चल रही है। दूसरा ये कि आप कमिटमेंट्स देंगे, आप पर लोग भरोसा करते हैं। लोगों को लगता है, कहते हैं ना कि किसी का किरदार जानना हो तो उससे पैसों का लेन देन करके देखो। आप अमानत में ख़यानत नहीं करते। आपका बिलीफ सिस्टम इतना स्ट्रांग है बिकॉज आप रहती दुनिया में यही समझते हैं कि बस जो कुछ यहाँ किया जा रहा है ना वो आखिरत के लिए है, नो डाउट। लेकिन जो मैंने आपको पहले बात कही कि अल्लाह ताला ने निज़ाम ही ऐसा रखा है कि कुछ मामलात आपको यहीं पे सही करने पड़ेंगे, कुछ चीज़ें आपको यहीं पे डील करनी पड़ेंगी। अल्लाह ताला कुछ मामलात यहीं पर लेन देन के मामले में रखता है। आपके अभी भी जो आपकी डेस्टिनी में अभी भी आपको वो आइडियल सोशल ग्रुप नहीं मिला जिसमें आप अपने आप को कंफर्टेबल और ट्रस्ट पॉइंट ऑफ व्यू से फ्री समझ सकें। आप अभी भी सोचते हैं कि आप अपनी नॉलेज को एनहांस करें या ना करें। आप अभी भी सोचते हैं कि क्या मुझे मज़ीद पढ़ना चाहिए या नहीं पढ़ना चाहिए। मतलब देखें, पढ़ने का ताल्लुक, अगर आप पढ़े लिखे हैं, अगर आप कॉम्प्रीहेंड कर सकते हैं कि आप जो किताब पढ़ रहे हैं वो आपकी समझ में आ रही है, तो इसका ताल्लुक किसी स्पेसिफिक डिग्री से नहीं होता। लोग इंटरमीडिएट या मैट्रिक होते हुए, दसवीं जमात या आठवीं जमात पढ़ते हुए भी भी ज़िंदगी के तजुर्बों में इतने रिच होते हैं कि वो अपनी ज़िंदगी का हर फ़ैसला ठीक करते हैं और वो अपना क्या बाकी लोगों का भी सही करते हैं। इसकी सबसे बड़ी मिसाल हमारी दादी नानियाँ हैं जो कि बिल्कुल पढ़ी लिखी नहीं थी, और आप लोगों के साथ भी यही हिसाब होगा, लेकिन उनका ज़िंदगी का तजुर्बा, उनकी पब्लिक डीलिंग इतनी अच्छी थी कि वो ज़िंदगी के राइट एडवाइस और राइट डिसीजन करते थे। उस और मैंने बड़े बड़े पीएचडी होल्डर्स को देखा है जिनकी अकल ज़्यादा पढ़ने से और बिल्कुल जो है ना जंग आलूद हो जाती है, बिकॉज वो एक लिमिटेड और एक रिस्ट्रिक्टेड माहौल में सोच रहे होते हैं। तो यहाँ पर आपकी डेस्टिनी में सफ़र है, स्पिरिचुअलिटी है, इंट्यूशंस हैं, और ये सब कुछ तब है जब आप अपने लिए उन अपॉर्चुनिटीज़ को एक्सेप्ट करेंगे कि हाँ ये चीज़ें मेरे लिए इम्पॉर्टेंट हैं। अब मैं आपके लिए तीन कार्ड्स निकालती हूँ ताकि आपकी डेस्टिनी में जो कुछ भी मैंने आपको अभी नरेट करके बताया आप उसको एक्शन में कैसे ला सकते हैं। अगर ये सब कुछ, क्योंकि थ्री मेजर आर्कानास हायरोफेंट का कार्ड, या तो आप किसी ऐसे मैरिड पर्सन से मोहब्बत कर बैठे हैं जो आपको इतने तगड़े किस्म के सबक दे रहा है, एंड येट बिलीव मी यही चीज़ आपको स्पिरिचुअलिटी की तरफ पलट देगी। ये होता है। Then with the world card आप बहुत करेजियस हैं कि आप ट्रैवल कर सकते हैं, लेकिन आप सोसाइटी के बिलीव्स की वजह से नहीं ट्रैवल करते। आपको इंट्यूशंस होती हैं लेकिन आप घबराते हैं कि यार ये मेरे साथ मुझे क्यों हो रहा है। यही तो चीज़ है, जब आप जानने लगें कि ये मेरे साथ क्यों हो रहा है, that is the first step on the ladder of the ladder. ठीक है, अब देखते हैं कि ये चीज़ें जो आपके ऊपर आपकी डेस्टिनी के लिए रिवील हुई हैं, आपने इनके लिए एक्शन प्लान क्या सेट करना है। Give me three cards for the action plan as advice. मेरे व्यूअर ऐसा क्या करें कि उनकी डेस्टिनी के मैसेजेस उनके लिए एक्शन प्लान बन जाएं। Nine of cups, Cancer, Scorpio, Pisces, very beautiful card. King of cups, Cancer, Scorpio, Pisces, maybe. देखें, नहीं होती बहुत सारे लोगों के लिए लव लाइफ सक्सेसफुल, ठीक है, it's all okay, it's all okay. पहली बात, आपकी डेस्टिनी में जो लिखा हुआ है वो कैसे आप तक पहुंचेगा? जो अभी मौजूदा वक्त में आपके पास जितनी ब्लेसिंग्स हैं उनका शुक्र अदा करें, ठीक है। आपकी बहुत सारी दुआएं, मन्नतें, हाजतें, मुरादें पूरी होंगी। ड्रीम बिग, खुशी आ रही है आपकी तरफ, और ये तमाम चीज़ें आप तभी महसूस कर सकते हैं जब आप अपनी मौजूदा पॉसिबल ब्लेसिंग्स और रिसोर्सिंग रिसोर्सेज पर शुक्र अदा करेंगे। I can see कि या तो आपकी लाइफ में एक masculine energy, emotional intelligent person, emotionally intelligent person आपकी लाइफ में इंटरवीन करेगा, या फिर कोई एक ऐसा इंसान, आप खुद ऐसे रिफॉर्म हो जाएंगे कि आप खुद किसी के लिए इतने इमोशनली इंटेलिजेंट पर्सन होंगे। एक ऐसा इंसान जो कि काम है, केयरिंग है, फ्रेंडली है, सिंपैथेटिक है, अक्लमंद है, बर्दाश्त का माद्दा बहुत ज़्यादा है और उसको बैलेंस्ड लाइफ लेकर चलनी आती है।
सबसे बेस्ट टेक्निक ये होती है कि आपके पास जो नहीं है ना, आप वही दूसरे के लिए प्रोवाइडर के तौर पे बन जाएं। तो आपके अंदर जो कमी है वो किसी को देने की वजह से पूरी हो जाएगी, बिकॉज आप वो एसेंस फील कर सकेंगे कि जो मेरे पास नहीं था मैंने उसको किसी और के लिए भरने के लिए, उसके इस ब्लैंक को, उस खला को भरने के लिए मैंने वो रोल जब अडॉप्ट किया तो मुझे उसके उसके रिस्पॉन्स में वो चीज़ मिल गई जो मेरे अंदर नहीं है। ये आपका डेस्टिनी का सलूशन है। कुछ फैसले आपके ऐसे हैं जो कि आप कभी भी रिजॉल्व नहीं कर सकते। आपको वो फैसले करते हुए हमेशा दिक्कत होती है, आप तकलीफ़ महसूस करते हैं बिकॉज आपको ये आपके लिए बहुत परेशान कुन फैसले हैं। आपको ये फ़ैसला करते हुए डर भी लगता है क्योंकि आप नहीं चाहते कि मैं रिश्ते में कोई दरार लेकर आऊँ, मैं रिश्ते को तोड़ दूँ। लेकिन ये ज़रूर सोचिएगा कि ये सब कुछ अगर आप नहीं कर रहे तो आप एक सिंगल पार्टी होते हुए नहीं कर रहे, इसमें दो पार्टीज इन्वॉल्व हैं, एक आप और एक दूसरा। तो दूसरे का भी कुछ ना कुछ इसमें रायता फैलाया हुआ काम है जिसकी वजह से आप ये फैसला नहीं ले पाते, ठीक है। तो डेस्टिनी में जो आपकी लिखा हुआ है उसके लिए एक्शन प्लान आपने यही करना है कि जो फैसले आप ना कर सकें उन पर अपने आप को कोसिए मत। या तो आपकी लाइफ में कोई ऐसा केयरिंग रिलेशनशिप होगा जिसकी वजह से आप इस चीज़ को अचीव कर लेंगे, या फिर आप अपने आप को ऐसा बना लेंगे। एंड बी थैंकफुल टू अल्लाह सुबहान ताला जिसने आपको बहुत सारी नेमतों से नवाजा है। अपना बेहद ख्याल रखिएगा। Bye bye.